Hello everyone, welcome to Swami Vivekanand coaching classes official YouTube channel. तो आज हम कुछ अब नया नहीं सीखने वाले हैं, आज हम डिस्कस करने वाले हैं detail analysis of reduce syllabus. तो आप सभी को पता है जो एसएससी बोर्ड का सिलेबस है उसमें 25% रिडक्शन हुआ है ड्यू टू कोविड 19। लेकिन कौन-कौन सी चीजें यहाँ पे रिड्यूस हुई है, रिमूव कर दी है, वो आपको क्या करना है पता नहीं है। इसलिए मैंने क्या किया है, पूरा टेक्स्ट बुक लेकर उसमें कौन-कौन सी चीजें रिड्यूस हुई है वो सब नोट करके रखा है। तो आज हम वही डिस्कस करने वाले हैं। सो आप सभी को क्या करना है, फटाफट टेक्स्ट बुक लेनी है, हाईलाइटर लेना है या पेन पेंसिल जो है वो लेना है और अपने टेक्स्ट बुक में नोट करना है। Yes, now the most important thing है, ये जो सिलेबस है 25% जो रिडक्शन यहाँ पे दिया है, this is only for 2021, this is not a permanent change. ये परमानेंट चेंज नहीं है, ये सिर्फ 2021 के जो बैच है, एकेडमिक ईयर है, नेक्स्ट एकेडमिक ईयर है, उसमें ही होगा। यस, तो आज हम डिस्कस करेंगे फॉर मैथमेटिक्स 1 और नेक्स्ट वीडियो में हम देखने वाले हैं मैथमेटिक्स 2। और जो साइंस 1 और साइंस 2 के वीडियोस है उसमें कौन-कौन सा रिडक्शन हुआ है, कौन-कौन सा पार्ट रिड्यूस हुआ है, वो सारी चीजें हमने अपलोड किए हैं। उसके दो वीडियो आपको पहले ही मिल जाएंगे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक भी दे रखी है, सो वो भी आप आपके टेक्स्ट बुक में नोट डाउन कर लो। यस, तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो ये हमारा स्टैंडर्ड 10 का मैथमेटिक्स पार्ट 1 का टेक्स्ट बुक। अभी इसमें क्या-क्या रिड्यूस हुआ है वन बाय वन हम सब देखने वाले हैं। सो नीचे आते हैं, उसमें क्या है, मैथमेटिक्स पार्ट 1 में टोटल 6 चैप्टर आपको दिए हैं। सो वन बाय वन देखते हैं। तो पहले इंडेक्स देखते हैं, इंडेक्स में कौन-कौन से चैप्टर है वो सारे यहाँ पे हमें मेंशन किए हैं। तो चलो यहाँ पे आते हैं, फर्स्ट पेज पे इंडेक्स है। सो इंडेक्स पे linear equations in two variables, second chapter है quadratic equations, then arithmetic progression, then financial planning, then probability, statistic. Total 6 chapter यहाँ पे दिए हैं। तो फर्स्ट चैप्टर देखते हैं linear equations in two variables में। सो सारे वीडियो, सारे यहाँ पे कौन-कौन सा पॉइंट यहाँ पे रिड्यूस हुआ है वो सारे पेज नंबर वाइज हम सब यहाँ पे देखने वाले हैं। ओके, सो यहाँ पे पेज नंबर 1 पे देखते हैं, पेज नंबर 1 पे कुछ भी आपको रिड्यूस नहीं किया है। Then आते हैं सेकेंड पेज पे, page number 2। So page number 2 में एग्जांपल दिया है, एग्जांपल 1, उसमें एग्जांपल 1 मेथड 1 एंड मेथड 2 दिया है। दोनों भी मेथड आपको करने नहीं है, वो सिलेबस में आपको नहीं है। ओके, मतलब अभी पेज नंबर टू हुआ है। देन आते हैं पेज नंबर थ्री पे। पेज नंबर थ्री पे आपको दिया है क्वेश्चन नंबर टू, सॉल्व एग्जांपल दिया है, वो भी आपको पढ़ना नहीं है। और जो सॉल्व एग्जांपल थ्री है आपको वहां पे मार्क नहीं किया, मतलब वो आपको पढ़ना है। ओके, देन आते हैं पेज नंबर फोर पे। पेज नंबर फोर पे प्रैक्टिस सेट वन पॉइंट वन दिखाई दे रहा है। सो पेज नंबर वन पे, पेज नंबर फोर पे प्रैक्टिस सेट one point one question number one जो है वो वन आपको पढ़ना नहीं है। देन आते हैं page number five. Page number five में क्वेश्चन नंबर टू है। क्वेश्चन नंबर टू में टोटल एट क्वेश्चन आपको दिए हैं। तो पहले जो छह क्वेश्चन है वन टू सिक्स जो है वो आपको पढ़ना नहीं है, और जो क्वेश्चन नंबर सेवन और एट है वो आपको पढ़ना है। ओके, देन आते हैं पेज नंबर सिक्स पे। तो सिक्स पे कुछ चेंज है क्या? नहीं है, कुछ भी मार्क नहीं किया है। देन आते हैं पेज नंबर सेवन, ग्राफ आपको दिया है, ग्राफिकल मेथड, उसमें भी कुछ चेंज नहीं किया है। देन आते हैं पेज नंबर एट, एट पे भी कुछ रिड्यूस नहीं किया है। Then page number nine, then ten, then eleven, यहाँ पे आपको कुछ भी चेंज दिखाई नहीं दे रहा है। ओके, ट्वेल्व पे भी कुछ भी नहीं है। देन पेज नंबर थर्टीन पे भी नहीं। Then page number fourteen, then fifteen, then sixteen. अभी पेज नंबर सिक्सटीन पे आपको दिया है लेट्स लर्न दिखाई दे रहा है यहाँ पे, equation reducible to a pair of linear equation in two variables. इसमें एक एक्टिविटी आपको दी है जो कि आपको पढ़ना नहीं है। ओके, ये हो गया पेज नंबर सिक्सटीन। देन आते हैं नेक्स्ट पेज पे, page number seventeen. So page number seventeen पे है सॉल्व एग्जाम्पल वन। यहाँ पे मैंने क्रॉस किया है, मतलब आपको वो पढ़ना नहीं है। सो पेज नंबर सेवनटीन हो गया। पेज नंबर एटीन पे भी सॉल्व एग्जाम्पल दिया है, सॉल्व एग्जाम्पल टू यहाँ पे दिखाई दे रहा है, वो भी आपको पढ़ना नहीं है। देन आते हैं नेक्स्ट पेज पे, एक्टिविटी आपको दी है पेज नंबर नाइनटीन पे, वो एक्टिविटी आपको पढ़नी नहीं है। देन साथ ही साथ प्रैक्टिस सेट वन पॉइंट फोर भी जो है वो पूरा ही रिड्यूस किया है, मतलब कोई भी प्रैक्टिस सेट वन पॉइंट फोर में आपको कोई भी क्वेश्चन आपको सॉल्व करना नहीं है। ओके, देन आते हैं पेज नंबर नाइनटीन हो गया, नाइन, अभी है ट्वेंटी। सो ट्वेंटी में कुछ दिखाई दे रहा है क्या? कुछ भी पार्ट रिड्यूस नहीं किया है। Then next page, page number twenty one, then twenty two, then twenty three, then twenty four, कुछ भी यहाँ पे रिड्यूस नहीं किया है। तो सीधा आते हैं नेक्स्ट पेज पे, ट्वेंटी फाइव, देन ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स पे प्रैक्टिस सेट वन पॉइंट फाइव दिया है, वो पूरा ही आपको सॉल्व करना है, कुछ भी वहां पे रिड्यूस नहीं किया है, बहुत इजी है।
देन आते हैं पेज नंबर 26 हो गया। और जो प्रॉब्लम सेट 1 है उसमें क्वेश्चन नंबर 1 है, अल्टरनेटिव क्वेश्चन वो पूरा आपको सॉल्व करना है। देन साथ ही साथ question number 2, then question number 3, question number 4 and question number 5 में भी आपको पूरा सॉल्व करना है। लेकिन जो क्वेश्चन नंबर 6 है वो पूरा रिड्यूस किया है, मतलब आपको कोई भी एग्जाम्पल वहां पे सॉल्व नहीं करना है। ओके, देन क्वेश्चन नंबर 7 है वो आपको पूरा सॉल्व करना है, सिर्फ ब्रैकेट में आंसर लिखना है। बहुत इजी है, सारा सोल्यूशन आपको वहां पे दिया है, सिर्फ वहां पे एडिशन और सब्सट्रैक्शन करके आपको आंसर मिल जाएगा। ओके, देन आते हैं नेक्स्ट पेज पे, 29 is the last page for practice set 1.5, मतलब जो चैप्टर नंबर 1 है लीनियर इक्वेशन वाला वो यहाँ पे 29 पे फिनिश होता है। देन स्टार्ट होता है हमारा सेकेंड चैप्टर क्वाड्रेटिक इक्वेशन। अभी क्वाड्रेटिक इक्वेशन में कौन कौन से चेंज हुए हैं, कौन कौन सा पार्ट रिड्यूस हुआ है, वो सारी चीजें हम वन बाय वन देखने वाले। सो पेज नंबर 13 पे आपको कुछ भी रिड्यूस नहीं किया है। देन आते हैं पेज नंबर 31। सो 31 पे भी कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है, जहां पे क्रॉस है वहां पे क्या हुआ है, वो पार्ट रिड्यूस हुआ है। Yes, now the next one page number 32, then 33, then 34। 34 पे है प्रैक्टिस सेट 2.1, वो आपको पूरा सॉल्व करना है। बहुत इजी है चैप्टर, सिर्फ सारी चीजें आपको समझ लेनी है। देन पेज नंबर आता है हमारा 35, देन 36, मतलब प्रैक्टिस सेट 2.2 भी आपको सॉल्व करना है। Then page number 37। सो 37 जो है वो पूरा पेज ही यहाँ पे कैंसिल दिखाई दे रहा है, बराबर। ये पूरा एग्जाम्पल भी है यहाँ पे, और solution of quadratic equation by completing square method आपको दिया है, वो सारा यहाँ पे कैंसिल हुआ है, जो कि आपको पढ़ना नहीं है। ओके, नाउ द नेक्स्ट पेज आते हैं 38 पे। सो 38 पे ये जो एग्जाम्पल दिया है यहाँ पे वो एग्जाम्पल आपको करना है, लेकिन जो सॉल्व एग्जाम्पल है एग्जाम्पल नंबर 1 वो आपको पढ़ना नहीं है। देन आते हैं नेक्स्ट पेज पे, पेज नंबर 39। सो 39 पे एग्जाम्पल नंबर 2 है, वो आपको सॉल्व करना है कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड से। बट प्रैक्टिस सेट 2.3 में सारे एग्जाम्पल आपको कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड दिए हैं, लेकिन हमने कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड पे पूरा क्रॉस करके लिया था, मतलब प्रैक्टिस सेट 2.3 पूरा रिड्यूस हुआ है, कोई भी एग्जाम्पल वहां पे आपको सॉल्व करना नहीं है। देन आते हैं नेक्स्ट पेज पे, पेज नंबर 40। सो 40 पे कुछ भी चेंज नहीं किया है। Then page number 41, then page number 42। सो 42 जो है ग्राफ वाला आपको दिखाई दे रहा है, फॉर मोर इंफॉर्मेशन वो सारा पार्ट यहाँ पे कैंसिल हुआ है। यस, देन नेक्स्ट आते हैं पेज नंबर 43। 43 पे आपको फॉर्मूला मेथड दी है। तो यहाँ पे एक एक्टिविटी दिया है, जो एक्टिविटी आपको पढ़नी नहीं है वहां पे मैंने क्रॉस करके लिखा है। ओके, देन प्रैक्टिस जो प्रैक्टिस सेट जो 2.4 है, 2.4 में दोनों भी क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं। यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन भी नेक्स्ट पेज पे दिया है, थर्ड क्वेश्चन भी आपको सॉल्व करना है। देन है nature of roots of quadratic equation, वो भी आपको पढ़ना है। देन आते हैं पेज नंबर 45। सो 45 पे कुछ भी चेंज नहीं है। देन सीधा आते हैं नेक्स्ट पेज पे 46 पे, पूरा 46 पेज ही पूरा यहाँ पे कैंसिल करके लिखा है, मतलब कोई भी चीज आपको कुछ भी पढ़ना नहीं है। देन नेक्स्ट पेज है 47, 47 भी पूरा कैंसिल हुआ है, मतलब 46, 47 दोनों भी आपको पढ़ने नहीं है। देन है to obtain the quadratic equation having given roots, इसमें कोई भी पार्ट आपका कैंसिल नहीं किया है, रिड्यूस नहीं किया है, मतलब 48 एंड 49 पे कुछ भी रिड्यूस नहीं किया है। अभी 49 पे जो है क्वेश्चन नंबर 3, क्वेश्चन नंबर 1 में थर्ड जो सब क्वेश्चन दिया है अल्फा और बीटा वाला, वो आपका सिर्फ कैंसिल किया है, और फर्स्ट जो 2 है 1 एंड 2 वो दोनों भी आपको सॉल्व करना है, बहुत इजी है। देन सेकेंड और थर्ड भी आपको करना है। और जो नेक्स्ट पेज है पेज नंबर 50, सो 50 पे दिखाओ यहाँ पे क्या है, प्रैक्टिस सेट है। क्वेश्चन नंबर जो 4 है वो आपको पढ़ना है, बट क्वेश्चन नंबर 5 एंड 6 दोनों भी आपको क्वेश्चन पढ़ने नहीं है, मतलब 4 एंड 7 आपको करना है और 5 एंड 6 करना नहीं है। ओके, देन आते हैं नेक्स्ट पेज पे, पेज नंबर 51। 51 में कुछ भी रिड्यूस नहीं किया है, मतलब पूरा प्रैक्टिस सेट 2.6 आपको सॉल्व करना है। ओके, देन 52 पे कुछ भी चेंज नहीं है। देन पेज नंबर 53, 53 पे हमारा है प्रॉब्लम सेट 2। सो प्रॉब्लम सेट 2 में क्वेश्चन नंबर 1 में जो 6 1 है वो क्या है, रिड्यूस किया है, तो कि आपको पढ़ना नहीं है। देन आते हैं नेक्स्ट पेज पे, पेज नंबर 54। 54 पे दिखाई दे रहा है आपको क्वेश्चन नंबर 10, यहाँ पे मैंने क्रॉस करके लिखा है, तो ये आपको पढ़ना नहीं है। देन आते हैं नेक्स्ट पेज पे 55, मतलब हमारा थर्ड चैप्टर स्टार्ट होता है अरिथमेटिक प्रोग्रेशन, उसमें कुछ भी चेंज नहीं किया है, कुछ भी रिड्यूस नहीं किया है, पूरा चैप्टर आपको वहां पे पढ़ना है। सिंपल छोटा भी पॉइंट वहां पे रिड्यूस नहीं किया है। चलो वन बाय वन देखते हैं कुछ रिड्यूस दिया है क्या, पूरा चैप्टर आपको दिए पढ़ना है। 55, देन 56, 57, देन आते हैं नेक्स्ट पेज पे 58, 59, 60, 61, सारी चीजें आपको यहाँ पे पढ़नी है। सिंपल मेथड आपको टीएन निकालना है, ऐसे निकालना है, बहुत इजी है, सिर्फ वैल्यू आपको पुट करके वहां पे आंसर मिल जाएगा। ओके, 64, देन 65, मतलब प्रैक्टिस सेट 3.2 भी आपको करना है। देन आता है नेक्स्ट पेज पे 67 में भी कुछ चेंज नहीं है। देन 69, 968 भी हो गया हमारा, देन 70, मतलब कोई भी यहाँ पे रिड्यूस नहीं किया है, पूरा चैप्टर आपको यहाँ पे पढ़ना है, जैसे का वैसे सिर्फ फॉर्मूला लेना है, वहां पे वैल्यू पुट करके आपको आंसर निकालना है। ओके, तो सीधा आते हैं नेक्स्ट चैप्टर पे। सो नेक्स्ट चैप्टर हमारा यहाँ पे प्रॉब्लम सेट दिया है 3, पूरा प्रॉब्लम सेट आपको सॉल्व करना है ताकि कुछ भी यहाँ पे रिड्यूस नहीं किया है। ओके, देन आते हैं पेज नंबर 80 पे आपका जो प्रॉब्लम सेट 3 है वहां पे फिनिश होता है। देन हमारा स्टार्ट होता है chapter number 4, that is financial planning. तो फाइनेंशियल प्लानिंग में कौन कौन से रिड्यूस हुआ है, कौन कौन सा चैप्टर रिड्यूस हुआ है, कौन कौन सा पॉइंट रिड्यूस हुआ है, वो सारी चीजें हम देखेंगे। ओके, सो पेज नंबर 81 में आपको कुछ भी थ्योरी वगैरह दिया है वो सारा पढ़ना है। देन पेज नंबर 82 में भी कुछ भी चेंज नहीं है। 83, देन 84, 85, देन 86, 86 के बाद आता है 87 पे प्रैक्टिस सेट 4.1, मतलब सारी चीजों यहाँ पे आपको पढ़नी है। देन 87, 88, देन आते 89, 90, देन 91, 92, देन प्रैक्टिस सेट 4.2 आता है पेज नंबर 93 पे। 93 पे पूरा प्रैक्टिस सेट 4.2 भी आपको सॉल्व करना है, लेकिन यहाँ पे चेंज हुआ है। फॉर मोर इंफॉर्मेशन जो आपको दी है पेज नंबर 95 में, वो पार्ट यहाँ पे क्या कर रहा है, रिड्यूस किया है, सो वहां पे मैंने क्रॉस मार्क किया है। ओके, देन आते हैं नेक्स्ट पेज पे, पेज नंबर 95, 95 पे कुछ भी चेंज आपको दिखाई नहीं दे रहा है। देन पेज नंबर 96 पे भी कुछ भी नहीं है। देन पेज नंबर 97 में पूरा पेज क्या किया है, रिड्यूस किया है, ताकि कुछ भी आपको यहाँ पे पढ़ना नहीं है। देन आते हैं नेक्स्ट पेज पे, पेज नंबर 98, 98 भी पूरा कैंसिल हुआ है। देन 99 भी पूरा कैंसिल हुआ है। देन 100 भी गया है। देन 101, देन 102, देन आते हैं नेक्स्ट पेज पे 103। ये पूरा पेज जो है, पूरा पेज यहाँ पे कैंसिल किया है, मतलब कुछ भी आपको यहाँ पे पढ़ना नहीं है। देन आते हैं नेक्स्ट पेज पे 104, 104 में भी कुछ भी नहीं है। चलो देखते हैं नेक्स्ट वाला पेज नंबर 105। अरे यार पूरा सारा सिलेबस यहाँ पे कैंसिल किया है, नहीं चलो 105 भी यहाँ पे कैंसिल हुआ है। चलो नेक्स्ट पेज पे देखते हैं 106, 106 भी यहाँ पे गया है। चलो देन आता है 107, 107 भी नहीं है। देन 108, सो 108 पे भी दिया है क्या कुछ, पूरा रिड्यूस किया है, मतलब कितने पेजेस रिड्यूस किया देखो, 97 टू 108 पूरा कैंसिल हुआ है। मतलब प्रैक्टिस सेट 4.4 करना है, यस थोड़ा बहुत करना है। तो यहाँ पे दिया है मैंने कौन कौन से क्वेश्चन किए और कौन कौन से आपको करना नहीं है। ओके, देन प्रॉब्लम सेट 4 ए आते हैं, आपको पूरा प्रॉब्लम सेट करना है। प्रॉब्लम सेट में कुछ भी चीजें यहाँ पे रिड्यूस नहीं किए हैं। Then problem set four B जो है, जो हमने कैंसिल किया है, वो सारा पार्ट यहाँ पे जाएगा। मतलब क्वेश्चन नंबर वन यहाँ पे रिड्यूस हुआ है, साथ ही साथ question number two, then question number, मतलब पूरा यहाँ पे देखो पूरा फोर भी यहाँ पे कैंसिल हुआ है, मतलब पेज नंबर 111 एंड 112 दोनों भी पेज यहाँ पे कैंसिल हुआ है, मतलब प्रॉब्लम सेट फोर बी ये पूरा यहाँ पे रिड्यूस हुआ है। देन आते हैं पेज नंबर 113 पे। 113 में आपको दिया है चैप्टर नंबर फाइव प्रोबेबिलिटी। सो अभी प्रोबेबिलिटी में कुछ भी चेंज यहाँ पे नहीं किया है, सारी चीजें यहाँ पे आपको पढ़नी है, कुछ भी रिडक्शन यहाँ पे नहीं दिया है। बहुत सिंपल चैप्टर है, बहुत इजी है, सिर्फ आपको देखो क्या है क्या नहीं, आपको सारे लेक्चर यहाँ पे मिल जाएंगे। सो, पूरा चैप्टर नंबर फाइव आपको सॉल्व करना है। देन आते हैं नेक्स्ट पेज पे, कहां से स्टार्ट होता है हमारा नेक्स्ट चैप्टर? वन टू नाइन से हमारा नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट होता है। That is the last chapter of mathematics part one. Last chapter है that is statistic. Chapter number six से लास्ट वाला चैप्टर मैथमेटिक्स में। अभी यहाँ पे कौन कौन सी चीजें रिड्यूस हुआ है वो सारे हम वहां पे देखेंगे। सो पेज नंबर वन टू नाइन पे कुछ भी आपको रिड्यूस नहीं किया है। देन आते हैं वन थ्री जीरो, वन थ्री जीरो में भी कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है। देन वन थ्री वन बहुत इजी चैप्टर है, सिर्फ फॉर्मूला लगा के यहाँ पे चार्ट बना के आपको सॉल्व करना है, एडिशन सब्सट्रैक्शन सबको आता है। देन वन थर्टी टू पे दिया है आपको अज्यूम मीन मेथड, ये जो पार्ट है वो यहाँ पे क्या किया है, रिड्यूस किया है। यस, देन वन थर्टी थ्री पे आते हैं, वन थर्टी थ्री पे पूरा पेज यहाँ पे क्या किया है, रिड्यूस किया है, मतलब कुछ भी यहाँ पे आपको पढ़ना नहीं है। देन आते हैं वन थ्री फोर पे, वन थ्री फोर पे भी आपको कुछ भी पढ़ना नहीं है, सॉल्व एग्जाम्पल यहाँ पे दिए थे, कुछ भी चीजें आपको यहाँ पे करनी नहीं है। देन वन थ्री फाइव, वन थ्री फाइव पे भी पूरा गया है यार, चलो देखते हैं नेक्स्ट पेज भी है क्या ऐसा। वन थ्री सिक्स, वन थ्री सिक्स में भी कुछ भी पढ़ना नहीं है। चलो नेक्स्ट पेज पे आते हैं वन थर्टी सेवन, वन थर्टी सेवन भी यहाँ पे नहीं पढ़ना है। देन वन थ्री एट पे है प्रैक्टिस सेट सिक्स पॉइंट वन, उसमें आपको दिया है क्वेश्चन नंबर टू, सिर्फ क्वेश्चन नंबर टू आपको पढ़ना नहीं है, साथ ही साथ क्वेश्चन नंबर फाइव, सिक्स एंड सेवन आपको पढ़ना है, मतलब फोर फाइव सिक्स तीनों भी क्वेश्चन आपको यहाँ पे पढ़ने नहीं है। देन आते हैं नेक्स्ट पेज पे वन थर्टी नाइन पे, वन थर्टी नाइन पे कुछ भी पार्ट आपका रिड्यूस नहीं किया है। देन आते हैं नेक्स्ट पेज पे वन फोर्टी, वन फोर्टी पे कुछ भी चेंज आपको दिखाई नहीं दे रहा है। देन वन फोर्टी वन, देन वन फोर्टी टू, then 143, then 144, 145, 145 है प्रैक्टिस सेट 6.2 आपको पूरा सॉल्व करना है। Then 146, then 147, 148। बाद में आता है हमारा प्रैक्टिस सेट 6.3, 6.3 में कुछ भी पार्ट यहाँ पे रिड्यूस नहीं किया है। देन 150, 150 यहाँ पे दिखाई दे रहा है, 150 में भी आपको सारी चीजें आपको पढ़नी है। देन 151, देन 152, 153 पे हमारा प्रैक्टिस सेट 6.4, 6.4 पूरा आपको पढ़ना है, सॉल्व करना है। देन 155, 155 पे ग्राफ दिखाई दे रहा है, हिस्टोग्राम है, यस। देन है 156, कुछ भी चेंज नहीं है। देन प्रैक्टिस सेट 6.5 में सारी चीजें आपको सॉल्व करनी है, पढ़नी है। देन आता है नेक्स्ट पेज पे 158, देन आता है हमारा 159। सो 159 पूरा यहाँ पे कैंसिल करके लिखा है, यहाँ पे मैंने क्रॉस दिया, मतलब कोई भी चीज यहाँ पे आपको पढ़नी नहीं है। देन पेज नंबर 166, 160, 160 यहाँ पे आपको पढ़ना नहीं है। देन नेक्स्ट पेज पे आते हैं 161, 161 पे कुछ भी रिड्यूस नहीं किया है। देन 162, 162 में भी कुछ भी नहीं है। देन 163, 164 पे दिखाई दे रहा है यहाँ पे आपको प्रैक्टिस सेट 6.6 है। 6.6 में क्वेश्चन नंबर 5 एंड 6 दोनों भी क्वेश्चन आपको सॉल्व करने नहीं है, वो आपके सिलेबस में अभी नहीं है, मतलब रिड्यूस हुए। ओके, बाकी सारे क्वेश्चन 1, 2, 3 एंड 4 चारों भी क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं। देन आते हैं नेक्स्ट पेज पे 165। सो 165 में क्वेश्चन नंबर 2 एंड क्वेश्चन नंबर 4 आपको पढ़ना नहीं है। देन 166, 16 पे, 166 पे कुछ भी चेंज नहीं है। देन 167 में है क्वेश्चन नंबर 14, पाई वाला था, पाई डायग्राम वाला था जो हमने रिड्यूस किया था, मतलब उसके ऊपर जो क्वेश्चन हो गए वो भी यहाँ पे क्या हो जाएंगे, रिड्यूस हो जाएंगे। सो ये हमारा क्वेश्चन नंबर 14 है जो आपको पढ़ना नहीं है। देन आते हैं नेक्स्ट पेज पे 168 पे, 168 पे क्वेश्चन नंबर 16 है, वो भी पाई वाला है, पाई डायग्राम वाला आपको दिखाई दे रहा है, वो भी आपको पढ़ना नहीं है। देन आते हैं नेक्स्ट पेज पे, अभी 166, 168 जो है वो लास्ट पेज था, मतलब ये सारे Maths I के हमने कौन कौन सा पार्ट यहाँ पे रिड्यूस हुआ है वो सारी चीजें हमने पेज नंबर वाइज सब देखी है। So thank you for watching our video.